रामा रामा रटते रटते बीती रे उमरिया, रघुकुल नंदन कब आएंगे प्यासी रे नजरिया। कहाँ जा रही है महारानी सज धज के?
मम्मी जी, मैं अपने मायके जा रही हूँ, मम्मी के पास 2-3 दिन में आ जाऊंगी।
अरे अभी 4 दिन तो हुए तुझे मायके से आए हुए। तेरे मायके में हीरे मोती बटते हैं क्या, जो जब देखो मुंह उठा के चल देती है? ये कोई तरीका हुआ, जब मर्जी हुई बैग उठाया और चल दिया?
मम्मी जी, मेरे मम्मी की ना तबीयत खराब है, इसलिए मुझे उनको डॉक्टर के पास लेके जाना है, इसीलिए तो जा रही हूँ।
अरे पायल, अब तू इस घर की बहू है तो तेरा पहला धर्म है यहाँ के बारे में सोचना। क्या जब देखो मायका मायका करती रहती है?
मम्मी जी, हमेशा तो इस घर का ख्याल रखती हूँ, सारी चीज़ें तो करती हूँ इस घर के लिए, लेकिन अभी मेरी मम्मी को मेरी ज़रूरत है, इसलिए मुझे जाना ही पड़ेगा।
अच्छा ये सही है। अरे तो क्या हमको तेरी जरूरत नहीं है? तू यहाँ से चली जाएगी तो यहाँ का सारा काम कौन करेगा? तुझे तो बस बहाना चाहिए तेरे मायके जाने का।
मम्मी जी, आपको एक बात अच्छे से ही पता है, मेरा कोई भाई नहीं है जो मेरे पीछे मेरे मम्मी पापा का ख्याल रखे, इसलिए मेरा भी कुछ फर्ज बनता है उनका ध्यान रखने का, कि नहीं?
वाह भाई, तो इसमें भी मेरा ही कसूर है क्या जो तेरा भाई नहीं है? तो मैंने तो यही देख के अपने बेटे की शादी तुझसे करी थी कि कोई भाई नहीं है, रोज रोज आने जाने का झंझट खत्म होगा। भाई होता तो हर तीज त्योहार या कुछ भी छोटा बहुत होता तो तुमको लेने आ जाता। मुझे क्या पता था कि यही बात का तुम सबसे ज्यादा नाजायज फायदा उठाओगी। जब मन किया बैग उठाया और चल दिया। एक बात बता, अगर तेरे माँ बाप का घर ही नहीं चलता तेरे बिना तो तेरी शादी क्यों की? घर ही बिठा के रखते तुझे।
देखिए मम्मी जी, आप भी ये बात अच्छी तरीके से जानती हैं, आपने मेरी नौकरी देखकर शादी करी थी अपने बेटे की।
क्या? बस यही कमी रह गई थी। अब तो अपनी नौकरी और पैसों का धौस जमाएगी। जैसे तू जब तक नहीं आई थी तो हम तो भूखे मर रहे थे। उसके पहले तो हमारे घर कुछ था ही नहीं, हम तो झुग्गी झोपड़ी में रहते थे। जब से तू आई है कमाने वाले तब से हम महलों में रहने लग गए हैं, है ना? बड़ी जबान चलने लग गई आजकल तेरी, कोई लिहाज भी नहीं है कि किससे क्या बात करनी है। मेरे बेटे ने सर पे चढ़ा के रखा है तुझे। रुक, अभी मैं अपने बेटे को बुलाती हूँ और तेरी सारी हेकड़ी निकलवाती हूँ। बेवकूफ समझ रखा है क्या हमको? राहुल बेटा, ओ राहुल बेटा, इधर आना तो जरा।
हाँ मम्मी, क्या हुआ? आपने बुलाया मुझे?
देख तू अपनी पत्नी को सर पे चढ़ा रखा है तूने, अपनी नौकरी और पैसे का धौंस दिखा रही है मुझे ये।
अरे मम्मी, ऐसा क्या कह दिया इसने?
मम्मी जी बात ही ऐसी करती हैं कि मजबूरी में मुझे ऐसा बोलना पड़ा। मैं भी इंसान हूँ, मुझे भी गुस्सा आता है, कुछ भी बोलती रहती हैं।
अच्छा, तो अब मैं बात ऐसी करती हूँ इसलिए मैडम को मजबूरी में बोलना पड़ा। वाह भाई वाह, अब तो तू मेरे बेटे को भी मेरे खिलाफ भड़का दे कि मैं ऐसा वैसा बोल रही थी। अरे मैंने अपने बेटे को पैदा किया, पाला पोसा, बड़ा किया, पढ़ाया लिखाया इसीलिए कि एक दिन उसकी बीवी आए और मुझे 4 बातें सुनाए।
अरे मम्मी, आप पहले शांत हो और मुझे बताओ कि बात क्या हो गई, इतना क्यों गुस्सा हो रहे हो, बताओ तो सही। ऐसा भी क्या बोल दिया है पायल ने जो आप इतना गुस्सा कर रहे हो?
मुझसे क्या पूछ रहा है, अपनी महारानी से ही पूछ ले, सर पे तो तूने ही चढ़ा रखा है। मायके को ससुराल और ससुराल को मायका बना रखा है। जब देखो हर 4 दिन में बैग उठाती है और मायके पहुंच जाती है। मेरी भी तो शादी हुई थी, मैं जब शादी करके इस घर में आई थी पूरे 2 साल तक मायके नहीं गई थी।
आप क्यों नहीं गई थी अपने मायके 2 साल तक? इसमें मेरी गलती है क्या? मैंने आके मना किया था आपको कि मत जाओ मायके।
पायल, क्या तरीका है ये, क्या बोल रही है मम्मी? हर 4 दिन में तुम मायके चली जाती हो, पहले अपना ससुराल तो संभालो। शादी के बाद अब तुम्हारा घर यही है, तुम्हारा मायका नहीं, इसलिए पहले यहाँ की जिम्मेदारियां निभाओ, उसके बाद समय मिले तो मायके जाओ। और ये क्या है, जब देखो मायके उठ के चल देती हो। मैं कुछ बोलता नहीं हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि मुझे कुछ दिखाई नहीं देता है। पहले यहाँ की जिम्मेदारियां निभाओ। शादी के बाद लड़की का घर उसका ससुराल होता है, मायका नहीं।
मेरी जिम्मेदारी क्या है इस घर में? काम ही तो करना है ना, उसी के लिए तुम सबको याद आती हूँ। तो सारा काम मैंने कर दिया है, झाड़ू पोछा बर्तन से लेकर सब कुछ कर दिया है। और रही बात खाने की, तो काम वाली बाई आती है, उसको मैंने बोल दिया है जब तक मैं नहीं आऊँगी 2-4 दिन वो खाना बना देगी। तुम में से किसी को भी कोई भी कष्ट करने की ज़रूरत नहीं है। और राहुल, आपको तो अच्छे से पता है ना कि मेरी माँ की तबीयत कितनी ख़राब है, मुझे उनको डॉक्टर के पास लेके जाना है। खुद तो साथ में चल नहीं सकते और मुझे भी बता रहे हो कि मैं नहीं जाऊँ।
अरे बहू, सब नाटक है तेरी माँ के, उनकी तो रोज ही तबीयत खराब होती है। बेटी को जो बहाना बना के बुलाना है घर पे।
ऐसा है ना माँ जी कि जो जैसा होता है वो वैसा ही सोचता है। मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है आप लोगों से बहस करने का, मुझे मम्मी के पास जाना है और उनको हॉस्पिटल लेके जाना है। तो मैं जा रही हूँ मायके और खाना बाई आकर बना देगी।
अच्छा, तो क्या बाई फ्री में काम करके जाएगी?
और रही बात उसके पैसों की, तो वो मैं अपनी सैलरी में से दे दूंगी, आप लोगों को कष्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
देखा बेटा, देख कैसे अपनी सैलरी का धौंस जमा रही है। यही तो कब से तुझे समझाने की कोशिश कर रही हूँ, जैसे कि ये घर इसी के पैसों से चलता है, उसके पहले तो हम सब भूखे ही मरते थे। देखा कितना घमंड है इसे अपनी नौकरी का, हम तो भिखारी हैं जैसे, इसकी दुआओं पे ही पल रहे हैं।
पायल, ये सब क्या है? तुम मम्मी जी से किस तरीके से बात कर रही हो? बात पैसों की नहीं है। तुम्हें पता भी है मेरे मम्मी पापा ने कितने मुश्किलों से मुझे पाल पोस कर बड़ा किया है, कितनी मुश्किलों से मुझे पाला पोसा है, पढ़ाया लिखाया है, इतना बड़ा किया है। तो मेरे मम्मी पापा की सेवा करना मेरा पहला धर्म है और मेरे साथ साथ ये तुम्हारा भी धर्म है। मुझे भी और तुम्हें भी पहले अपना ये धर्म निभाना है।
आज मैं जहाँ पर भी हूँ ना, सिर्फ मेरे मम्मी पापा की वजह से ही हूँ।
राहुल, अच्छा आप एक बात बताइए, अगर आपके मम्मी पापा ने कितनी मेहनत करी है आपको पाल पोस कर बड़ा करने की, आपको पढ़ाया लिखाया है इतनी मुश्किलों से, तो क्या मेरे मम्मी पापा ने कुछ नहीं किया? मैं ऐसे ही बड़ी हो गई? उन्होंने कोई परेशानी नहीं उठाई मुझे बड़ा करने में? मुझे इस काबिल बनाने में क्या उनकी कोई मेहनत नहीं लगी? ऐसा नहीं होता है राहुल, मेरे मम्मी पापा ने भी बहुत मेहनत करी है मुझे यहाँ तक पहुँचाने के लिए, और आज मैं जो कुछ भी हूँ, चार पैसे कमा रही हूँ सिर्फ अपने मम्मी पापा की वजह से। और फिर भी राहुल, अगर आपके मम्मी पापा ने इतनी मेहनत करी है आपको पाल पोस कर बड़ा करने में, तो आप उनके साथ ही रहते हो, आप उन्हें छोड़कर कहीं नहीं गए हो और उनका ध्यान भी रखते हो। मेरे मम्मी पापा ने भी मेहनत करी है, लेकिन फिर भी मैं उनके पास नहीं रहती। मैं इसलिए नहीं बोल रही हूँ कि मेरी शादी हो गई है, ये दुनिया का रिवाज है, इसमें कुछ गलत नहीं है, लेकिन शादी के बाद भी मेरा भी तो कुछ फर्ज बनता है मेरे मम्मी पापा के लिए। अगर कोई और होता, मेरा भाई होता उन्हें संभालने के लिए, तो बात अलग थी, लेकिन मैं उनको आज अकेले तो नहीं छोड़ सकती। वो भी सिर्फ इसलिए कि मेरे ससुराल वाले नहीं चाहते कि मैं वहाँ जाऊँ या उनकी मदद करूँ। मैं लड़की हूँ, मेरी शादी हो गई है, मेरा भी तो फर्ज बनता है उनके लिए कुछ। तुम ही बताओ। मैं कभी नहीं चाहती राहुल कि उन्हें बेटे की कमी खले, क्योंकि उन्होंने मुझे बेटे से भी बढ़कर पाला है। अगर आपका फ़र्ज़ बनता है आपके मम्मी पापा की सेवा करना, तो मेरा भी फ़र्ज़ उतना ही बनता है मेरे भी मम्मी पापा की सेवा करना। आप भूल रहे हो राहुल, अगर मैं इस घर की बहू हूँ तो उस घर की बेटी भी हूँ, मुझे दोनों का ही फ़र्ज़ निभाना है। आपकी मम्मी के पास तो हमेशा आप रहते हो, मैं भी रहती हूँ, लेकिन मेरे मम्मी पापा के पास तो कोई नहीं रहता ना। इसीलिए राहुल, मुझे अपने मायके जाना ही होगा, चाहे कुछ भी हो जाए, और उन्हें हॉस्पिटल भी लेके जाना है और जितनी ज़रूरत लगी उनकी सेवा भी करनी ही पड़ेगी। अब इसे माँ जी कुछ भी समझें, मैं अपने फ़र्ज से पीछे नहीं हटूंगी राहुल।
तुम सही कह रही हो पायल, माँ बाप की सेवा करना सिर्फ बेटों का ही फर्ज नहीं है, बेटी का भी फर्ज है, क्योंकि माँ बाप के लिए दोनों बच्चे बराबर होते हैं और वो कभी परवरिश में बेटी या बेटा नहीं देखते, तो फिर फर्ज में आधा अधूरा रिश्ता क्यों? और सच बात तो ये है कि जितने अच्छे से बेटियां अपने माँ बाप की सेवा करती हैं ना, उतने अच्छे से बेटे कभी नहीं कर सकते। बेटे तो सिर्फ बहुओं के सहारे सेवा करते हैं और बेटियां अपने माँ बाप, अपने सास ससुर सभी का बराबर सेवा करती हैं। और पायल, तुम आराम से जाओ, अच्छे से रहो, उनका ध्यान रखो, उनको डॉक्टर को अच्छे से दिखा दो, जब तक ज़रूरत लगे आप वहाँ रुक जाना। यहाँ मैं हूँ संभालने के लिए, यहाँ की कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें। मम्मी जी ठीक हो जाए उसके बाद ही आना, यहाँ सब कुछ मैं संभाल लूँगा।
Thank you so much Rahul, मुझे समझने के लिए।
और मम्मी, आप जाने दो पायल को, आपको संभालने के लिए मैं हूँ यहाँ पर।
मुझे भी माफ़ कर दो बहू, मुझे थोड़ा देर से समझ में आई ये बात। बहुत कम बेटियां ऐसी होती हैं जो बेटों की तरह अपना फर्ज निभाती हैं। औरतों को तो मेरी जैसी सासें मिल जाती हैं जो चाह कर भी अपने माँ बाप की कोई सेवा नहीं कर पाती, क्योंकि उसके सास ससुर उसको मायके जाने ही नहीं देते। माफ़ कर दे बहू, और तू आराम से अपने मायके जा, यहाँ भी मेरे हाथ पैर चलते हैं, मैं खुद खाना बना लूँगी। मुझे तेरी बात बहुत देर से समझ में आई बहू। तू जा बहू, और कुछ ज़रूरत लगे तो बताना, मैं राहुल को भी भेज दूंगी। और जब मम्मी ठीक हो जाए तभी आना।
हेलो दोस्तों, कैसी लगी आप लोगों को मेरी स्टोरी? कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर स्टोरी पसंद आए हो तो एक लाइक ज़रूर करना। और अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट जाकर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई सी अच्छी सी प्यारी सी स्टोरी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को राम राम। अपना और अपने पूरे परिवार का खूब ध्यान रखिए।